Hi friends, welcome to Chetna's kitchen. तो फ्रेंड्स, जब घर में कोई सब्ज़ी ना हो तो और अगर सब्ज़ियाँ खाने से बोर हो गए हो तो गट्टे की सब्ज़ी बनाने का तरीका बहुत ही आसान से आपके साथ शेयर कर रही हूँ, जो सबको बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। क्योंकि फ्रेंड्स, बेसन है वो हर टाइम घर में अवेलेबल रहता है तो आज हम बेसन से गट्टे बना बनाते हैं और उसकी सब्ज़ी बनाते हैं, जो सभी सब्जियों को मात देने वाली है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की हमारी ये सब्ज़ी की रेसिपी, गट्टे की सब्ज़ी। तो मैंने यहाँ पे कुछ मसाले लिए हैं, एक कटोरी बेसन लिया है। तो ये देखिए, मैंने यहाँ पे कसूरी मेथी ली है। कसूरी मेथी से गट्टे की सब्ज़ी में काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है, जीरा भी लिया है। तो सबसे पहले हमें गट्टे का डो तैयार कर लेना है, मतलब गट्टे तैयार कर लेते, कर लेने हैं। तो मैंने यहाँ पे जो बेसन लिया है उसको एक बड़े बर्तन के अंदर डाल लेंगे और इसके अंदर हम डाल देंगे जो भी हमने मसाले लिए हैं वो। तो मसालों में देखिए तो मैं यहाँ पे नमक डाल दूँगी टेस्ट के अकॉर्डिंग, क्योंकि हमें सब्ज़ी के अंदर भी, ग्रेवी के अंदर भी नमक डालना है। उसके हिसाब से ये मैंने आधी चम्मच के करीब जीरा डाल दिया है। कलर के लिए आधी चम्मच के करीब हल्दी पाउडर डाल देंगे और आधी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर डाल दूँगी। ये हम डाल देंगे इसके अंदर कसूरी मेथी मेथी जो गट्टों में बहुत अच्छा फ्लेवर और बहुत ही अच्छा टेस्ट भी देगी। तो बस सभी चीज़ें डालने के बाद में हमने इसके अंदर डाल दिया है थोड़ा सा तेल। तेल से क्या होगा, जो हमारे गट्टे हैं वो काफ़ी अच्छे सॉफ्ट बन जाएंगे, हार्ड नहीं बनेंगे। तो बस हमने ये चीज़ें सिर्फ गट्टे गट्टे का जो डो होगा, जिससे जो गट्टे बनाएंगे उसी के लिए हमने ये चीज़ें डाली हैं। थोड़ा थोड़ा पानी करके इसका एक अच्छा सा डो तैयार कर लेना है, पेस्ट नहीं बनाना है, डो तैयार कर लेना है, क्योंकि इसी से हम गट्टे बनाएंगे। और फ्रेंड, जब भी आप गट्टे बनाओ तो थोड़े थोड़े मसाले डालने से क्या होता है, गट्टे फीके नहीं रहते हैं, अच्छे बन जाते हैं। और कसूरी मेथी से बहुत अच्छा फ्लेवर आता है गट्टों के अंदर। आप चाहो तो हरा धनिया भी डाल सकते हो इस डो को तैयार करने के लिए। और थोड़ा सा तेल डालने से ये गट्टे हैं वो सॉफ्ट हो जाते हैं। तो बस हमने यहाँ पे डो तैयार कर लिया। आप देख पा रहे होंगे पानी का बहुत ही ध्यान रखना है, क्योंकि बेसन के अंदर ज़्यादा पानी नहीं लगता है। और ये देखिए हमारा गट्टों का जो डो है वो बिल्कुल तैयार हो चुका, काफ़ी ज़्यादा स्मूथ बन के तैयार हुआ है और बिल्कुल सॉफ्ट। तो बस अब हमें इसके गट्टे बना लेने हैं। तो मैंने ऐसा ज़रूरी नहीं है कि इसको रेस्ट पे रखना चाहिए, ऐसी बात नहीं है। बस आप डो तैयार करते ही इसके गट्टे बना लीजिए। बहुत ही फटाफट सा तरीका है जो आपके साथ शेयर कर रही हूँ गट्टे की सब्ज़ी बनाने का, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगता। तो हाथ में थोड़ा सा ऑयल लेंगे या फिर कोई ज़रूरत भी नहीं है, क्योंकि हमने गट्टों का जो डो तैयार किया उसमें भी हमने मॉइस्चर डाला है। तो बिल्कुल ये देखिए हमारा जो इस तरीके से हमें तैयार कर लेने हैं गट्टे। और ये देखिए काफ़ी अच्छे तरीके से ये तैयार हो रहे हैं। बस इतनी ही साइज़ रखेंगे तो ना तो ज़्यादा इससे मोटे होंगे और ना ही पतले, बिल्कुल सही है ये साइज़।
तो इस तरीके से मैं फटाफट से जितना भी मैंने डो तैयार किया है उसके मैं गट्टे बना लेती हूँ। और ये देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं, बिल्कुल मसालों से भरपूर हैं और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी भी हैं, खाने में बहुत मज़ेदार हैं ये गट्टे। तो गट्टे अगर हम अच्छे बनाएंगे तो वास्तव में सब्ज़ी बहुत टेस्टी बनेगी, इसलिए हमने मसाले वाले गट्टे बनाए हैं। तो इधर हमें क्या करना है, एक बर्तन लेना है, उसके अंदर डालेंगे पानी। तो पानी में लगभग एक गिलास के करीब पानी डाल दिया, क्योंकि हम इसके अंदर उबालने वाले हैं गट्टे हमारे। तो पानी को थोड़ा सा गुनगुना होने के बाद में, ज़रूरी नहीं इसको उबालने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि जो बेसन है वो पकता बहुत जल्दी है। तो बस पानी थोड़ा सा गुनगुना होने के बाद में और इसके अंदर हमने जो गट्टे तैयार किए हैं वो डाल देंगे। एक बात और बता देती हूँ, ये जो मैंने गट्टे लिए हैं ये लंबे ही मैंने इसके अंदर डाल दिए हैं, क्योंकि मैं इनको कट करने वाली हूँ बाद में। आप चाहो तो इनको कट करके जितने छोटे छोटे बड़े पीस जैसा आपको पसंद हो वैसे भी आप डाल सकते हो। टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं आएगा, चाहे आप गट्टे पहले काटो या बाद में काटो, सेम ही रहेंगे। तो मैं बाद में काट रही हूँ इनको उबालने के बाद में, आप चाहो तो पहले भी काट सकते हो, ये बात मैं आपको बता रही हूँ। तो गट्टे हमारे उबल के तैयार हो चुके हैं। इधर हम बनाएंगे पेस्ट। तो आप चाहो तो मिक्सी में भी पेस्ट बना सकते हो। तो मैंने ये चॉपर लिया है, प्याज इसमें अदरक डाल दी है, प्याज डाल दिए हैं, टमाटर डाल देंगे, हरी मिर्ची डाल देंगे और लहसुन भी डाल देंगे। सभी चीज़ें मैंने प्याज कटर के अंदर डाल दी हैं। और ये देखिए मुझे बहुत अच्छा प्रोडक्ट लगा ये, और मैं इसी से करती हूँ। मिक्सी का मैं बहुत ही कम यूज़ में लेती हूँ। तो इसको आराम से हमें चलाना है और एक अच्छा सा मतलब ये देखिए बहुत आसान तरीका है। अगर लाइट नहीं हो तो भी बहुत अच्छा ऑप्शन है। कई बार क्या होता है बिजली नहीं होती है, लाइट नहीं होती है, या फिर लाइट हो तो भी क्या होता है पेस्ट नहीं बनता है, बिल्कुल बारीक बारीक कट जाती है हर चीज़ से। बहुत अच्छा प्रोडक्ट फ्रेंड्स ये जो ऑनलाइन बहुत ही आसानी से मिल जाता है। तो मैंने यहाँ पे सभी चीज़ों को अच्छे से क्रश कर लिया है। तो अब हमें क्या करना है, कढ़ाई के अंदर डालना है तेल। तेल के अंदर हम डालेंगे एक तेज़ पत्ता और आधी चम्मच के करीब जीरा डाल देंगे। और, और चाहो तो आप इसके अंदर खड़े मसाले डाल सकते हो अगर आपको पसंद हैं तो, क्योंकि गट्टी के अंदर, गट्टे की सब्ज़ी के अंदर मसाले बहुत अच्छे लगते हैं। तो हमने यहाँ पे सभी चीज़ें इसके अंदर ऐड कर दी हैं, प्याज, टमाटर, हरी मिर्ची, लहसुन और अदरक का टुकड़ा छोटा सा। तो बस सभी चीज़ों को कर लेंगे अच्छे से फ्राई। और ये देखिए फ्रेंड्स बहुत अच्छी ग्रेवी हमारी बनके तैयार होगी यहाँ पे। तो बस अब हमें क्या करना है, इसके अंदर मसालों में देखें तो नमक डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, एक छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर भी डाल देंगे, एक छोटी चम्मच डाल देंगे धनिया पाउडर, आधी चम्मच से भी कम थोड़ा सा डालेंगे इसके अंदर हल्दी पाउडर, क्योंकि हल्दी पाउडर हमने सभी चीज़ें हमने गट्टों के अंदर भी डाली है, तो उसको ध्यान में रखते हुए हमें मसाले इसके अंदर ऐड कर देने हैं और कर लेंगे अच्छे से मिक्स। ये देखिए फ्रेंड्स कितना अच्छा कलर आया है हमारी ग्रेवी का, बहुत अच्छा कलर आ गया है और बहुत ही टेस्टी हमारी गट्टे की सब्ज़ी यहाँ पे बनने वाली है। अब मैं इसमें डालने वाली हूँ, डाल दिया मैंने दही दही या छाछ जो भी आपके पास अवेलेबल हो वो डाल दिए। तो मैंने यहाँ पे आधी कटोरी इसके अंदर छाछ डाल दी है और छाछ को कर देंगे अच्छे से मिक्स। छाछ डालने से बहुत अच्छा ऐसा खट्टापन आ जाता है और बहुत टेस्टी हमारी सब्ज़ी बनती है। ऊपर से लगाएँगे ढक्कन, गैस का फ्लेम थोड़ा कम करके मैंने यहाँ पे एक से डेढ़ मिनट तक ढक्कन लगा के पका लिया है। और ये देखिए कितनी अच्छे तरीके से पक चुकी है सभी चीज़ें हमारी और बहुत ही अच्छा कलर भी आ चुका है। इधर हमारे जो गट्टे हैं वो भी बिल्कुल उबल के तैयार थे और मैंने इसको छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। चाकू की सहायता से कट करो या फिर तोड़ भी सकते हो, बट चाकू की सहायता से इनकी जो फिनिशिंग है वो काफ़ी अच्छी आती है। तो बस गट्टे डाल दिए। गट्टे का जो पानी है वो भी हमें इसी के अंदर ऐड करना है, इस बात का आपको ध्यान रखना है, क्योंकि गट्टे के पानी के अंदर काफ़ी अच्छा फ्लेवर रहता है मसालों का और बेसन का, तो वो पानी भी हमें इसके अंदर डालना है। इससे इसकी ग्रेवी बहुत टेस्टी बनती है फ्रेंड्स, खाने में बहुत मज़ेदार बनती है। तो बस अब हमें गट्टे डालने के बाद मिक्स कर दिया और इसमें अच्छा सा उबाल आने देंगे और डालेंगे आधी चम्मच के करीब गरम मसाला। गरम मसाले से क्या होगा, जो गट्टों के अंदर जो मसालों का फ्लेवर है वो काफ़ी अच्छे तरीके से चला जाएगा। और करके अच्छे से मिक्स ऊपर लगाएँगे ढक्कन और पकने देते हैं दो से तीन मिनट तक, ताकि गट्टे के अंदर भी ग्रेवी का जो फ्लेवर है वो हो जाए। और ये देखिए हमारी गट्टे की सब्ज़ी बहुत ही टेस्टी और मज़ेदार सी बनके तैयार हुई है फ्रेंड्स। इसका कलर देखिए कितना प्यारा है, बहुत ही प्यारा कलर यहाँ पे आ गया है गट्टे की सब्ज़ी का। तो आप एक बार इस गट्टे की सब्ज़ी को ज़रूर ट्राई करना, सबको बहुत पसंद आएगी। और बनाने का तरीका भी जो आपने देखा ही है बहुत ही शानदार है, बहुत ही आसान भी है, तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करना। ओके फ्रेंड्स, आई होप ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को करना सब्सक्राइब, बेल आइकन प्रेस करना और लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। ओके फ्रेंड्स, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।